नमस्कार में पंडित नरेंद्र पाध्या लाइव हिंदुस्तान के जोतिश्य कारीकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले 30 जनवरी 2023 की ग्राइस्थिति देखते हैं राहु मेश राश्री में मंगल और चंद्रमा का लक्ष्मी योग ब्रिशब राशी में केतु तुला राशी में बुद्ध धनू राशी में सुर्य मकर राशी में शुक्रचनी कुम्भ राशी में गुरु मीन राशी में गोचर में चल रहे हैं राशी फल देखते हैं मेश राशी, धनका आवक बढ़ेगा, कुटुम्बो में ब्रधी होगी, लक्षमी का मिलने का योग बनेगा, स्वास्त पहले से बहतर है, प्रेम संतान की इस्थिती अच्छी है, व्यापारिक द्रश्टिकोंड से महत्पूर्ण समय हो सकता है, लाल वस्तु पास रखे ब्रिशव राशी, ओजस्वी ते जस्थ्वी बने रहेंगे, आपका समाज में नाम बड़े प्रतिष्ठा के साथ लिया जाएगा, जिस्चिश की जरूरत होगी, उसकी उपलब्धिता होगी, स्वास प्रेम ब्यापार अद्भुद दिख रहा है, लाल वस्तु का दान करे, करक राशी, स्वास में सुधार, प्रेम संतान की अद्भुद इस्थिति, आयके नवीन मार्ग प्रसस्त होंगे, रुका हुआ धन वापस मिलेगा, स्वास प्रेम ब्यापार बहुत अच्छा दिख रहा है, लाल वस्तु पास रखे, कन्या राशी, भागे साथ देगा, यात्रा में लाब होगा, भागे बस कुछ काम बनेंगे, स्वास अच्छा है, प्रेम अच्छा है, ब्यापार अच्छा है, लाल वस्तु का दान करे, तुला राशी, छोट्चे पेट लग सकता है, किसी परिशानी में पढ़ सकते हैं, परिस्थितिया प्रतिकूल है, स्वास पे ध्यान दे, प्रेम संतान अच्छा है, ब्यापार भी अच्छा है, बजरंग बली को प्रणाम करते रहे, ब्रेश्यक राशी, जीवन साथी का भरपूर सहयोग निलेगा, रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे, ब्यापसाई कलाब होगा, नौकरी चाकरी के इस्तिति अच्छी रहेगी, स्वास प्रेम ब्यापार बहुत अच्छा दिख रहा है, लाल बस्तु पास रखे, धनुराशी, धनुराशी के इस्तिति अच्छी होगी, शत्रों पर विजय पाएंगे, स्वास थोड़ा मध्यम रहेगा, प्रेम संतान भरपूर सहयोग निभाएगी, ब्यापारिक द्रश बच्चों के सेहत पे ध्यान दे, प्रेम में तूतु में में संभाव है, स्वास अच्छा रहेगा, लाल बस्तु का दान करे, कुम्भराशी, वो मिवानवान के खरदारी संभाव है, घर में थोड़ा सा नरम और गरम दोनों माहौल बना रहेगा, स्वास अच्छा है, प्र निवता मिलेगा ब्यापार का, भाईयों और मित्रों का साथ होगा, स्वास प्रेम ब्यापार बहुत अच्छा है, लाल बस्तु पास रखे, नश्कर